हेलो बच्चों, तो आज हम लोग magnetism and matter का लेक्चर फोर पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे कि जब एक magnetic dipole को अगर हम लोग magnetic field रीजन में प्लेस कर दिए किसी एंगल पर, मान लो है ना, एट एनी एंगल थीटा, तो लगता क्या है? तो हम जानते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के कॉन्सेप्ट से Torque लगता है। पढ़ेंगे आज कि कैसे Torque लगता है और क्या होता है Torque का फॉर्मूला, ठीक है। एक तो ये, दूसरा जब उस पर Torque लगता है हम उसको घुमा करके कुछ काम करेंगे <laughs> रोटेट रोटेट करके, और जो काम करेंगे देखेंगे Potential Energy हो जाता है। तो भाई Potential Energy क्या होता है, तो उसका पूरा कॉन्सेप्ट पढ़ने जा रहे हैं और बहुत अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स बताऊंगा बच्चों, चाहे वो बोर्ड्स हो, NEET और JEE में देखो कि कैसे जो है ना डायरेक्ट वही कॉन्सेप्ट से न्यूमेरिकल उठा के पूछता है और बार बार रिपीट करके पूछता है। तो उस हिसाब से ना ये बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है, देखते देखते लेक्चर पता चल जाएगा कि सच में इंपॉर्टेंस है या नहीं है। ठीक, देखो तो सबसे पहले आते हैं टॉपिक क्या है, तो बोलेगा Torque on a magnetic dipole. कोई एक magnetic dipole है, देखो माइनस एम प्लस एम, यानी इसको हम लोग कहते हैं क्या है, पोल स्ट्रेंथ कहते हैं, या फिर कह सकते हैं मैग्नेटिक चार्जेस है ये, तो plus magnetic charge minus magnetic charge. लेकिन चलो हम लोग पता है कि pole strength pole strength denote करते हैं। अच्छा, बोलता है कि जब कोई एक magnetic dipole को हमने रख दिया magnetic field रीजन में, in uniform magnetic field, uniform magnetic field कैसे पता चलता है, तो बोले अगर magnetic field lines straight lines हो, आपस में पैरेलल हो, बिल्कुल पैरेलल है, और इक्विडिस्टेंट हो, इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ईच अदर हो, तो ये Uniform Magnetic Field कहलाता है, यानी कि कांस्टेंट magnetic field है ये, ठीक है। प्रॉपर्टीज में देखे थे Uniform Magnetic Field का पिछले लेक्चर में, ठीक। तो अगर हमने ऐसा रख दिया तो हमें बताना है कि भाई इस पर क्या हो रहा है। तो पहले मैकेनिज्म समझते हैं। सिंस magnetic field है ऐसे और Dipole रखा हुआ है ऐसे, तो बोले कि magnetic field के साथ क्या है, ये कितना एंगल बना रहा है, तो बोले लेट कितना एंगल बना रहा है, लेट it be theta. देखो magnetic field इधर है, उसके साथ कितना एंगल बना रहा है, थीटा बना रहा है। अच्छा, एक और चीज जानते हैं, छोटा छोटा कॉन्सेप्ट खूब है कि कभी मान लो कि माइनस एम प्लस एम एक Dipole है, लेंथ इसका होता है कितना, देखो ट्वेल्व ट्वेल्व ट्वेल्व। हमको पता है कोई भी Dipole है तो इसका एक Dipole मोमेंट होगा, और वो किधर होता है, वो होता है माइनस से प्लस के तरफ, यानी इधर हो जाएगा magnetic dipole मोमेंट, ये है कैपिटल एम, ठीक है। तो सोचो ये माइनस एम प्लस एम यानी magnetic dipole मोमेंट इधर होने जा रहा है, किधर होने जा रहा है magnetic dipole मोमेंट, इधर देखो ऐसा कुछ, दिस इज कैपिटल एम, यानी कहने का मतलब कि कैपिटल एम और ये है क्या बी, देखो magnetic field का डायरेक्शन, इन दोनों के बीच का एंगल है क्या थीटा, और ऐसे ये प्लेस्ड है। यानी सबसे पहला चीज हम ये कह सकते हैं कि भाई यहाँ पर थीटा क्या है, तो बोलेंगे ये है angle between magnetic dipole moment capital M and magnetic field क्या है बी, ये है। उसके बाद क्या है भाई, अब बोले कि देखो जैसा ही कोई magnetic field हो एक रीजन में और उसमें अगर पोल स्ट्रेंथ प्लेस हो जाए ना, तो ये magnetic field उस पोल स्ट्रेंथ को क्या करता है, मारता है धक्का और लगता है फोर्स। लेकिन समझ में आया नहीं होगा क्योंकि सच में नहीं समझ में आता है सडनली। जरा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का देखते तब समझ में आ जाएगा। देखो अगर एक इलेक्ट्रिक फील्ड इधर हो है ना, और उसमें कोई चार्ज रखा हुआ let it be plus Q, अब हमें समझ में आएगा हाँ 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 इलेक्ट्रिक फील्ड जब इधर होता है इसका मतलब है कि इस साइड पूरा प्लस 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 है और इस साइड पूरा क्या होता है माइनस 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 माइनस, तभी तो इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन इधर होता है प्लस से माइनस की तरफ। और उसमें अगर कुछ चार्ज रख दोगे ना तो देखो ये प्लस मारेगा इसको धक्का, ये जाएगा फेंका जाएगा, यानी दिस इज नोन एज क्या इलेक्ट्रिक फोर्स। क्लियर है ना। कभी भी एक लाइन ऐसे बना हुआ इलेक्ट्रिक फील्ड का मतलब क्या होता है कि भैया इधर बहुत बड़ा प्लस है, इधर बहुत बड़ा माइनस है, और तब बोलते हैं कि देखो ये इलेक्ट्रिक फील्ड मारा धक्का, ठीक, कितना धक्का मारेगा, तो बोले कि इलेक्ट्रिक फील्ड होता है क्या, कितना फोर्स लगा है मेरे चार्ज पर, हेंस इलेक्ट्रिक फोर्स जो हो जाएगा देखो क्या हो जाएगा, बोलेंगे क्यू ई क्यू ई। अगर वेक्टर वाइज लिखोगे तो ये वेक्टर ये वेक्टर क्वांटिटी, तो ऐसे लगा दो, तो पॉजिटिव चार्ज है तो plus Q E, negative charge है तो माइनस क्यू ई हो जाएगा। पॉजिटिव चार्ज रहेगा प्लस रखोगे तो जिधर इलेक्ट्रिक फील्ड उधर ही फोर्स, जिधर इलेक्ट्रिक फील्ड उधर ही फोर्स लगेगा। लेकिन अगर माइनस क्यू चार्ज आ गया तो, तो बोले इलेक्ट्रिक फील्ड अगर होगा राइट साइड तो ये है माइनस, यानी फोर्स लग जाएगा लेफ्ट साइड। तो ये जिस तरह से कॉन्सेप्ट है ना, इसी कॉन्सेप्ट का छपाई कार्यक्रम करेंगे बच्चों तब समझ में आएगा कि मैं क्या क्या रहा था कि magnetic field इस पर फोर्स लगाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड चार्ज पर फोर्स लगाता है, ठीक है, तो magnetic field magnetic चार्ज पर फोर्स लगाएगा। और भैया मैग्नेटिक चार्ज क्या होता है, पोल स्ट्रेंथ कहलाता है। यानी कैसे लिखेंगे फॉर्मूला, तो डायग्राम बना लो, ऐसा ही हम लोग लिखने जा रहे हैं। तो जब भी magnetism को फॉर्मूला भूले ना तो खुशी मनाना, अच्छा हुआ भूल गए, समझ में नहीं आया ना तो खुशी मनाना, अच्छा है समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि इलेक्ट्रोस्टैट हमें बहुत <laughs> अच्छा से समझ में आता है, उसका कट कॉपी पेस्ट करके लिख देंगे, टेंशन खत्म। हाँ, तो कभी कभी सोचो नहीं आना भी फायदेमंद होता है, आएगा ना तो, तो मान लो अगर आ गया ना तो हो सकता है तुम सोचने लग जाओगे यार क्या होगा क्या होगा, मत सोच भी मत करो <laughs> देख करके छाप दो, कितना बढ़िया बात है। तो बोलेंगे यहाँ पर मान लो कि magnetic field इधर है, magnetic field इधर है, ठीक है, उसमें हम रख देंगे एक पोल स्ट्रेंथ, हमने रख दिया प्लस पोल स्ट्रेंथ, तो भाई कितना लगेगा, तो देखो जरा इलेक्ट्रिक फील्ड, तो मैं लिखूंगा यहाँ magnetic field, इलेक्ट्रिक फोर्स, मैं लिखूंगा यहाँ मैग्नेटिक फोर्स किस पर लगेगा, चार्ज पर, तो यहाँ पर बोलेंगे एम पर लगेगा, लिख दिया। हेंस फोर्स बराबर देखो क्या हो जाएगा, तो बोलेंगे मैग्नेटिक फोर्स जो हो जाएगा वो हो जाएगा कितना, एम इंटू बोल देंगे बी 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 इस तरह से, ठीक है। तो अगर प्लस एम होगा तो जिधर magnetic field उधर ही लगेगा मैग्नेटिक फोर्स। और हम लोग क्या लिख सकते हैं, अच्छा अगर नेगेटिव पोल स्ट्रेंथ हुआ तो, तो बोलेंगे माइनस एम बी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस एम बी हो जाएगा, यानी जिधर magnetic field उसके ऑपोजिट डायरेक्शन में लगेगा फोर्स। समझ में आ रहा है? तो मैग्नेटिक चार्ज जैसा ही ट्रीट करो तो सेम फॉर्मूला आएगा। देखो ये दोनों कोई अंतर नजर नहीं आएगा, एक इलेक्ट्रिक फोर्स इलेक्ट्रिक चार्ज पर लगता है, मैग्नेटिक फोर्स मैग्नेटिक चार्ज पर लगता है, जिसको कि पोल स्ट्रेंथ कहते हैं। तो बस यही दोनों मैं लिखने जा रहा हूँ, साइड में लिख लो, डायग्राम में अभी बनाने वाला हूँ। यानी कि हमें समझ में आ गया कि ओ हो हो हो, ये magnetic field प्लस एम पर फोर्स मारेगा किधर, उसी डायरेक्शन में लगाएगा, तो फोर्स बराबर बोल देंगे क्या हो गया, देखो plus M into B, same direction में जिधर magnetic field उधर ही फोर्स लग गया। अच्छा माइनस एम पर भी फोर्स लगाएगा लेकिन ये ऑपोजिट डायरेक्शन में होगा, कितना, तो बोलेंगे ये हो जाएगा फोर्स बराबर माइनस एम बी आ गया, देख लो minus M B, magnetic field right side है, ये फोर्स लगा लेफ्ट साइड, तो ऑपोजिट डायरेक्शन में। अब क्या हुआ, एक इस तरह से एक कोई Dipole है, उसके टॉप पर फोर्स ऐसे लगाता है, इसके टॉप पर इधर लगाता है, यानी कि ऐसे कोई चीज हो प्लेस्ड, इसको पकड़ करके इधर खींचे, ठीक है, और इसको पकड़ के इधर खींचे, भैया ऐसे खींचेंगे ऐसे खींचेंगे तो धड़ाम से तो गिर ही जाएगा, नहीं गिरेगा। मैं ऐसे खड़ा हूँ, मेरे को कोई मूड़ी इधर खींच लो, पैर को इधर खींच ले, भैया मैं तो रोटेट कर जाऊंगा, <laughs> है ना। तो ये करेगा क्या, रोटेट कर जाएगा। किसके वजह से, दीज टू फोर्सेस के वजह से, जिसका मैग्नीट्यूड देखोगे इक्वल है, M B M B, magnitudes are equal but opposite in direction. तो जब भी कोई दो फोर्सेस बच्चों लग रहा हो, देखो एक ऊपर लग रहा है, थोड़ा सा नीचे लग रहा है, तो जब भी कोई दो इक्वल एंड अपोजिट फोर्सेस किसी बॉडी पर लगता है, अगर सर्टेन डिस्टेंस अपार्ट होना, तो वो कॉन्स्टिट्यूट करता है कपल, यानी वो बनाता क्या है, कपल। ठीक, जैसे मान लो ये बॉडी है, मैं लगाऊं इधर से दो न्यूटन और एक ही पॉइंट पर इधर से भी दो न्यूटन लगा रहा हूं। अब ये वाइब्रेट इसलिए करा क्योंकि मेरा हाथ वाइब्रेट करा, ठीक है। तो अगर एक ही जगह पर लगाएंगे तो नहीं रोटेट किया, नहीं रोटेट करेगा, यानी when two equal and opposite forces एक ही पॉइंट पर लगेगा तो भाई कोई Torque वर्क नहीं, कोई रोटेशन नहीं। लेकिन अगर एक ऊपर कहीं लग जाए ऐसे और एक नीचे लग जाए, लगाओ देखो रोटेट कर गया है ना, रोटेट कर गया। तो जैसा ही बोले ना, two equal and opposite forces acting at a certain distance apart जो होता है, दे कॉन्स्टिट्यूट कपल। क्या कहलाता है, कपल। और वो कपल करता क्या है भाई, वो कपल करता है क्या, बॉडी को रोटेट करवा देता है, ठीक है।
तो ये रहा थोड़ा सा डायग्राम, इसको बनाओ। अब कपल क्या है देखो ध्यान से, बहुत छोटा छोटा कॉन्सेप्ट है इसके पीछे। कपल क्या होता है कि कभी भी कोई बॉडी इस तरह से हो, एक लगे ऊपर कोई फोर्स और एक लगे नीचे, दोनों फोर्स कैसा होना चाहिए, मैग्नीट्यूड वाइज हो सेम, लेकिन acting at a certain distance apart. तो देखोगे गौर करके ना, ये, ये फोर्स का लाइन एक्सटेंड कर दो बच्चों, ठीक है, ये फोर्स का लाइन एक्सटेंड कर दो, खींच दिए line of action of force को, तो इन दोनों के बीच परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, ये देख लो जैसे 90 डिग्री, ये भी 90 डिग्री, यानी कि जहां भी फोर्स लगे ना उसको खींच दो, ठीक, ऊपर जहां फोर्स लगे ना उसको खींच दो, एक्सटेंड कर दो। फिर देखते हैं कि उन दोनों के बीच परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या है, तो जो है ना वो कहलाता है क्या, एक कपल। क्या कहलाता है, एक कपल कहलाता है, ठीक। अब ये कपल करेगा क्या, ये खींच रहा इधर, ये खींच रहा इधर, तो इसको इधर रोटेट करा देगा। और तब Torque बराबर फॉर्मूला क्या होता है, लगता है Torque, Torque का फॉर्मूला होता है क्या, बोलेंगे आइदर फोर्स, दोनों फोर्स है ना, एक उधर एक इधर, तो हम लोग बोलते हैं दोनों में से कोई एक लिखो, आइदर फोर्स इंटू लिख देते हैं perpendicular distance between, perpendicular distance between the forces. तो ये रहा पूरा concept, perpendicular distance between the forces. और ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ क्या है देख लो जरा, डी है तो डी हो जाएगा। समझ में आया, ठीक है। तो हम फोर्सेस को खींचते हैं इधर, देखो फोर्सेस को क्या करते हैं, खींचते हैं। तो, तो, तो ये जो फोर्स लग रहा है इसको अगर एक्सटेंड करोगे ऐसे, और ये फोर्सेस लग रहा है इसको एक्सटेंड करोगे ऐसे, तब देखोगे बच्चों कि दोनों के बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस कौन होगा, ये हो जाएगा परपेंडिकुलर डिस्टेंस। तो टोटल ये डिस्टेंस यहां से यहां कितना है, 12, क्या है 12, इधर थीटा सटा हुआ देखो थीटा इधर, तो ये आ जाएगा 12 कॉस थीटा। तो भाई ठीक सामने क्या हो जाएगा, 12 साइन थीटा, क्या आ जाएगा 2L साइन ऑफ थीटा। क्या यही परपेंडिकुलर डिस्टेंस है बिटवीन द टू फोर्सेस? कैसे, इस फोर्स को खींच दो ऐसे, इस फोर्स को खींच दो ऐसे, देखो दोनों के बीच परपेंडिकुलर डिस्टेंस नजर आएगा, है ना, कितना 12 कॉस थीटा नहीं, 12 साइन थीटा हो जाएगा। बिल्कुल उसी के जैसा जैसा हम लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ा। तो हम लोग बोलेंगे क्या, सिंस द फोर्सेस एक्टिंग, या डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हैं, अब तो कोई दिक्कत नहीं है। बोले the two forces, the two forces कौन है, तो बोले F equal to plus M B and F equal to minus M B, F equal to minus M B. तो बोले acts on the dipole, acts on the dipole, पता चल गया इतना, ठीक है। Since this two are, this two forces are, लिखेंगे equal and opposite, are equal in magnitude, equal in magnitude and opposite in direction. बड़ी इंपॉर्टेंट है लाइन लिखना, अगर बोर्ड्स में आता है डेरिवेशन नहीं लिखोगे तो बच्चों गया मार्क्स, है ना। लिखने के लिए तो मैं डायरेक्ट एक्सप्रेशन लिख दूं खट खट खट, पता चला डेढ़ दो नंबर चला ही गया, तो क्या पढ़ाने से फिर फायदा है ना, पढ़ाए सर समझ में गया नंबर चला गया, वो नहीं होना चाहिए। This two forces are equal in magnitude and opposite in direction, opposite in direction, hence, hence they constitute a couple. क्या दोनों बना देगा, दे कॉन्स्टिट्यूट ए कपल, ठीक है। और ये कपल करता क्या है, तो बोले क्या this couple exerts, this couple क्या करता है, बोलेंगे कि exerts a torque on the dipole, exerts a torque on the dipole, on the dipole which is given by, अब ठीक है जो लिखना है लिखो, कोई दिक्कत नहीं है, विच इज गिवन बाय क्या हो जाएगा, कॉन्स्टिट्यूट से torque, constitute a couple, this couple exerts a torque on the dipole which is given by, तो बोले भैया Torque को टाउ से डिनोट करते हैं, ये होता क्या है, होता है either force, either force I into perpendicular distance between the forces, perpendicular distance between the forces, perpendicular distance between the forces. जैसे कि पीछे कॉन्सेप्ट बता रहे थे ना, मान लो यहीं पर अगर फॉर्मूला लिखना हो, चलो डेरिवेशन उसी साइड कर रहे हैं तो इसका कॉन्सेप्ट देख लो जरा। आइदर फोर्स क्या लिख दोगे, एफ हो गया, और परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहां पर क्या है, डी, तो यानी ये हो गया मेरा कॉन्सेप्ट हो गया कपल का और Torque का, ठीक है। ये चलो नेक्स्ट देखते हैं। अब either force into perpendicular distance between the forces, बच्चों यहां पर आइदर फोर्स अगर लिखोगे तो मैग्नीट्यूड हमें चाहिए, और वो मैग्नीट्यूड कितना होगा, M B, I into perpendicular distance कितना है, two L sine theta. Hence देखो कैसे लिखेंगे, Torque बराबर आइदर फोर्स एफ लिख लो, I into perpendicular distance between the forces that is two L sine of कितना हो जाएगा थीटा, यानी कि Torque बराबर एफ क्या है भाई, एफ है एम बी, क्या है एम बी, और ये है two L sine of theta. तो जब भी छोटा एम और कैपिटल एम लिखो तो अच्छा से लिखना, जैसे छोटा एम जो मान लो ऐसे लिख दिया, कैपिटल एम जब लिखो थोड़ा बड़ा करके ऐसे कोनिकल लिखो ताकि पता चले कि वो क्या है। ये आ गया Torque का फॉर्मूला। तो अब इसको अगर सेटिंग करें, देखो एम छोटा एम आई इंटू ये वाला टू एल ले लो बच्चों, ठीक है, तो ले लिया टू एल, आई इंटू क्या आ गया इधर बी साइन ऑफ थीटा। देखो गौर करके ये एम इंटू टू एल बन जाएगा, पता है क्या, कैपिटल एम, क्या बन जाएगा M into two L, capital M. तो साइड में कहीं लिख सकते हैं कि वेयर कैपिटल एम है क्या, M I into two L, क्या कहलाता है ये, मैग्नेटिक मोमेंट, पूरा नाम लिख देता हूं, magnetic dipole मोमेंट है ये, Magnetic dipole मोमेंट है ये। तो लिखते हैं, ठीक है। तो देखो क्या आ जाएगा, एम इंटू टू एल आ गया एम, ये हो गया बी और ये हो गया साइन ऑफ क्या हो गया थीटा, यानी मैग्नीट्यूड ऑफ द Torque जो लगेगा वो हो जाएगा एम बी साइन थीटा। ये ठीक एनालॉगस है एक्सप्रेशन का। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में क्या पढ़े थे, देखो एम को क्या बोलते हैं वहां पर, electric dipole moment P, magnetic field यहाँ है, वहां बोलते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड पी ई, और ये क्या हो गया साइन ऑफ थीटा। देख लो जरा, पूरे पूरी एनालॉगस है। Torque equal to M B sine theta. ये हो गया मैग्नीट्यूड वाइज। अगर वेक्टर फॉर्म में अगर लिखा जाए, इन वेक्टर फॉर्म, तो कैसे लिखेंगे, तो जैसे यहां कैसे लिखते तो पी क्रॉस ई, तो यहां पर लिखेंगे हम लोग क्या, तो बोले भाई Torque बराबर हो जाएगा, देखो एम बी साइन थीटा, तो ये लिखाएगा क्या एम क्रॉस बी, क्योंकि पता है ए क्रॉस बी क्या होता है, A B sine theta, A cross B, A B sine theta, A B sine theta, hence M cross B हो गया। अब इसका क्या मतलब है, क्रॉस हो गया, एम के तरफ राइट हैंड थंब रूल है ना, एम के तरफ हाथ रखो, बी के तरफ रोटेट कर दो, वो बता देगा डायरेक्शन ऑफ द Torque. देखे जरा रख करके लिख लीजिए, ठीक है। M cross B, M cross B, आ जाओ आ जाओ, हाँ एम, एम किधर है, तो बोले कि भाई एम है इधर, देखो यह है एम, यह है बी, तो बोले कि भाई ये रोटेट किधर करेगा, तो बोले एम के तरफ हाथ रखो, ठीक है, और बी के तरफ रोटेट करा दो, तो एम क्रॉस बी। देखो जरा आ सिखाते हैं कि एम के तरफ हाथ रखो, बी अगर जिधर हो, मतलब नहीं बोलते ए क्रॉस बी, तो समझो बी किसी का गाल है जिसके गाल पर मुझे मारना है <laughs> तो एम के तरफ हाथ रखे, बी क्या है किसी का गाल है, तो एम क्रॉस बी मारो ऐसे करके, ऐसे रोटेट करो तो अपने आप थंब आएगा डायरेक्शन। तो देखो एम क्रॉस बी, तो किधर जाएगा, अंदर की ओर, तो रोटेशन का डायरेक्शन कैसा हो जाएगा, ऐसा, यानी कि डायरेक्शन ऑफ जो Torque होगा, ध्यान से देखना बच्चों, डायरेक्शन ऑफ द Torque जो होगा वो ऐसा हो जाएगा, इस तरफ वो गिरना चाहेगा, स्वाभाविक, एक पैर ऐसे खींचा, मुड़ी ऐसे खींचा तो गिर गया, रोटेट कर गया भाई, तो Torque लग गया। Concept clear, M cross B होगा। चलो अब इसका एप्लीकेशन वगैरह जैसे जैसे आते जाएगा तो वो देखते जाते हैं कि सबसे पहला स्पेशल केसेस में अगर हम लोग देखें कि अगर थीटा जीरो है तो भैया थीटा क्या था, थीटा था क्या था, एंगल बिटवीन, बोलो एंगल बिटवीन, ये है M and B, M and B. उसके अगर बोलता है थीटा जीरो डिग्री है तो बोले मान लो कि अगर magnetic field है इधर, तो बोलता है कि बार मैग्नेट कैसा रहना चाहिए, मैग्नेटिक मोमेंट इधर ही हो, समझना इधर ही हो, तभी तो जाके थीटा जीरो होगा। और इधर होने का मतलब क्या होता है, यहाँ पर माइनस एम हो, यहाँ प्लस एम हो, यानी कि this is south pole, this is north. ऐसा अगर रखा रहेगा तो थीटा जीरो। तो बताओ कि अगर ऐसा रहेगा तो Torque कितना लगेगा, Torque हमने देखा क्या होता है, एम बी साइन थीटा, तो भैया एम बी साइन कितना डिग्री हो जाएगा, जीरो डिग्री, और साइन जीरो क्या हो जाता है, जीरो, यानी कि स्वाहा। बोलो मेरे साथ, जीरो साइन जीरो स्वाहा, यानी कि Torque कितना लगे, ओम नमः जय स्वाहा, <laughs> यानी कि कोई Torque नहीं लगेगा। तो अगर कोई Dipole अगर magnetic field के डायरेक्शन में रख दिए तो नो रोटेशन है ना, चुपचाप सोया हुआ रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट इसको देखते हैं, अगर थीटा 180 हो तो रख दो थीटा 180, तो 180 का मतलब क्या हो गया कि magnetic field इधर और बार मैग्नेट कैसा होना चाहिए, तो मैग्नेटिक मोमेंट उसका इधर हो, तभी जाकर के 180 डिग्री होगा। It means ये हो प्लस कितना हो माइनस एम और ये वाला हो plus M, this is south pole, this is north pole, तब मैग्नेटिक मोमेंट इधर होगा। कैसे, देखो एक चीज, magnetic field इधर हो, मैग्नेटिक मोमेंट इधर हो, तभी तो जाकर के दोनों के बीच का एंगल कितना बोलेंगे 180 डिग्री। तो अगर उल्टा सोया हुआ हो तब क्या होगा, तो बोले Torque फिर से हो जाएगा कितना एम बी साइन 180, तो साइन 180 भी कितना होता है स्वाहा। किन्हीं को अगर याद करने में दिक्कत लगता हो ट्रिग्नोमेट्री इसका कोई भी वैल्यूज, सबसे ज़्यादा साइन कॉस यूज होता है, तो मैंने बहुत जगह पर पढ़ाया है कि साइन थीटा का ग्राफ से याद कर लो भाई, कभी रटंती विद्या मत करना मेरे जैसा, सुबह 4 बजे उठ गए, पापा उठा दिए पढ़ने के लिए, ठीक है उठ गए, रट रहे हैं साइन जीरो होता है, साइन थर्टी होता है, साइन <laughs> भाई भूल गए 4 दिन के बाद, बस वो परीक्षा तक याद रहता है। साइन जीरो जीरो ऊपर से ही आया कितना 180 डिग्री, फिर से लाइन जीरो पर है तो जीरो, ऊपर होता है प्लस वन, नीचे होता है कितना माइनस वन, यानी कि साइन कॉस का ग्राफ से याद करो, ठीक है। बहुत सारे जगह पर मैंने बताया है ये सब, ठीक है। तो यहाँ पर भी Torque लगेगा जीरो, 90 डिग्री होगा तो 90 डिग्री का मतलब magnetic field इधर और ये रखा हुआ ऐसा, तो this is minus M, this is plus M, तो मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन देखो इधर से इधर, साउथ से नॉर्थ के तरफ, हेंस थीटा इक्वल टू हो गया कितना डिग्री 90 डिग्री। तो Torque कितना लगेगा, तो बोलेंगे एम बी साइन कितना हो जाएगा बच्चों 90, कितना हो गया एम बी साइन 90, और हमें पता है साइन 90 क्या होता है, मैक्सिमम वैल्यू होता है साइन का, तो अगर ये मैक्सिमम हो गया it means Torque भी कैसा लगेगा, मैक्सिमम Torque लगेगा, और वो मैक्सिमम Torque कितना हो जाएगा तो बोलेंगे एम बी हो जाएगा, क्योंकि साइन 90 का वैल्यू 1। तो कभी भी न्यूमेरिकल बोलेगा ना मैक्सिमम Torque बताओ कि कितना, तो सीधे एम बी का वैल्यू खत्म, आंसर है कि नहीं। तो ये है, तो जीरो पर रखते हैं तो कोई रोटेशन वोटेशन नहीं, इक्विलिब्रियम में है भैया। 180 डिग्री पर भी रखते हैं ना तो Torque उसमें लगा ही नहीं, मतलब रोटेशनल इक्विलिब्रियम है, रोटेशनल इक्विलिब्रियम है। इक्विलिब्रियम का मतलब क्या, नेट, जैसे ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम किसको बोलते थे, नेट फोर्स जीरो हो जाए बॉडी पर, ट्रांसलेशनल इक्विलिब्रियम नेट फोर्स। लेकिन अगर कोई रोटेट ही नहीं कर रहा हो, नेट Torque ही जीरो हो, तो रोटेशनल इक्विलिब्रियम में है कहने का मतलब क्या बोलेंगे। तो जरा ये भी अंग्रेजी लिख दो यहां पे, क्या है, that is it is in it is in rotational Rotational equilibrium, it is in rotational equilibrium. फिर यहां पर भी Torque जीरो आया तो बोलेंगे that is it is in, अभी जरूरत पड़ेगा न्यूमेरिकल में देखना ना, इट इज इन रोटेशनल, लिख ही लेना लाल कलम से, it is in rotational equilibrium. Electrostatic में ना बड़ी अच्छा से सब समझाए हैं, तो यहां पर लग रहा है कि हाँ ठीक है, हम लोग को बस लिखना है, पढ़ना है, है ना, बस पढ़ते जाना है, पढ़ते जाना है। नेक्स्ट, खुल जा सिम सिम, आजा सिम सिम, चलो नेक्स्ट क्या है भाई, बोलता है derive an expression for the oscillation of a freely suspended magnet in a uniform magnetic field. क्या है ये? बिल्कुल इलेक्ट्रोस्टैटिक में हमने पढ़ा था कि कहीं पर magnetic field, जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक की बात करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड होता था, ऐसे इलेक्ट्रिक फील्ड होता था, उसके अंदर इलेक्ट्रिक Dipole हम लोग क्या कर देते थे, रख देते थे। Dipole का मतलब माइनस क्यू प्लस क्यू रख दिए, तो पहले magnetic field के ही डायरेक्शन में हम लोग रख दिए, पता है कि कोई Torque नहीं लगता इक्विलिब्रियम में, ठीक है। एस एच एम याद करो, कोई भी चीज इक्विलिब्रियम में हो, जैसे कि, जैसे कि बच्चों मान लो है ना, ये समझना कि कोई जैसे स्प्रिंग वाला नहीं हम लोग पढ़ते थे कि स्प्रिंग का ऐसा हो, या फिर चलो पेंडुलम का ही बात करते हैं, ठीक। पेंडुलम का क्या था, ऐसे एक बॉब यहाँ पर लटका हुआ है, लेंथ है स्ट्रिंग का एल, ऐसे रखा हुआ है, तो ये क्या चीज में बोलते थे, बोले कि ये इक्विलिब्रियम में है, मीन पोजीशन कहलाता था। जैसे इक्विलिब्रियम में ना थोड़ा वहां से हम करते हैं घसका देते थे थोड़ा सा, तो घसका करके यहाँ पर जब छोड़ दोगे ना बच्चों, रस्सी ऐसे यहाँ है, ठीक है, जैसे छोड़ दोगे ना उस पर एक फोर्स लगेगा पीछे की ओर, हम घसकाएंगे आगे, फोर्स लगेगा पीछे, that is known as restoring force. और जब भी ऐसा होता है तो हम लोग एक ही चीज करते हैं कि लिखते हैं कि भाई व्हाट इज रिस्टोरिंग फोर्स क्या है, वो ढूंढो क्या है रिस्टोरिंग फोर्स क्या है, और जो रिस्टोरिंग फोर्स होगा ना उसमें जो भी आएगा आंसर, जैसे यहाँ एम जी साइन थीटा आता था, ठीक है, हम खींचे आगे, वेट का एक कंपोनेंट पीछे खींच लेगा, तो ये, लेकिन उसमें माइनस साइन लगा देते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि हम लग खींच रहे थे आगे, फोर्स लगता है पीछे, तो माइनस साइन लगा दो। और जो भी फोर्स होता है, फोर्स इक्वल टू होता है मास इंटू एसेलरेशन, तो ये करते थे ऐसे। फिर एसेलरेशन बराबर माइनस कुछ यहाँ पर आएगा डिवाइडेड बाई एम आ जाता था। बच्चों हमको प्रूफ करना रहता है कि बताओ acceleration is directly proportional to minus x, क्यों? To prove S H M, to prove S H M. क्या इसका मतलब हुआ कि जैसे कोई पेंडुलम इस तरह से लटका हुआ बॉब है, इक्विलिब्रियम पोजीशन में है, ठीक है, हमको क्या करना, पकड़ के उसको थोड़ा सा घसका देते हैं। अब थोड़ा सा घसका दिए, छोड़े तो दाएं बाएं दाएं बाएं दाएं बाएं करने लगा, एस एच एम करने लगा। तो बताओ कि भाई जब वो आगे दाएं घसकाए थे ना तो बाएं तरफ कौन सा फोर्स लगा था, <laughs> that is known as restoring force. तो बच्चों फोर्स लगा रहे हैं तो acceleration directly proportional to minus x ऐसा कुछ आता है, ठीक है। अच्छा यहां देखो क्या है, अब यहां पर क्या ना रोटेट करने का, घुमाने का, यहां पर क्या था, हम सिर्फ हम रोटेट कुछ ऐसा नहीं किए थे, बॉब को हमने डिस्प्लेस किया था, डिस्प्लेस लीनियरली डिस्प्लेस किया एक्स, तो भाई फोर्स लगा, दिस इज लीनियर वाला कॉन्सेप्ट, लीनियर एस एच एम। यहां हमको क्या करना होता है, सीलिंग है, उसके साथ एक रस्सी ऐसे लगा हुआ, रस्सी के साथ क्या है, एक बार मैग्नेट ये हैंग्ड है ऐसे, ठीक है, और magnetic field भी इधर है। अभी हमने पढ़ा था कि भाई magnetic field के ही तरफ अगर dipole मोमेंट भी होगा तो इक्विलिब्रियम में यानी मीन पोजीशन में है। करना क्या है बच्चों, जिधर जैसे magnetic field है ना इक्विलिब्रियम में है, वहां से क्या करो, थोड़ा सा रोटेट कर दो, थोड़ा सा रोटेट कर दो थीटा ऐसे, इसी प्लेन में, हॉरिजॉन्टल प्लेन में रोटेट कर दिए। अब जैसे ही रोटेट करेंगे तो एम हो गया इधर, बी है इधर, बताओ क्या होगा, दोनों के बीच को एंगल थीटा हो गया, लग जाएगा Torque, घुमा देगा धड़ाक से एम क्रॉस बी, यानी कि हम रोटेट करेंगे इधर और Torque लगेगा इधर, that is known as restoring torque, that is known as restoring torque. तो जो जो फोर्स पढ़ते हैं ना वहां रिस्टोरिंग Torque हम लोग यहां पर पढ़ेंगे, रिस्टोरिंग Torque पढ़ेंगे। तो बेसिकली करना क्या है, इसको डिस्प्लेस करना, जैसे यहां है ना घुमा देंगे अंदर की ओर, तो डायग्राम कैसा बनेगा, देखो ऐसा, यानी लेट हमने घुमा दिया थीटा इधर, देखो ऐसे। अब हम घुमा देंगे थीटा इधर तो ये माइनस एम यहां आ गया बच्चों, ये प्लस एम यहां आ गया। बोलता है क्या, derive an expression for the oscillation of a freely suspended, कि बताओ कि जब तुम घुमा दिया ना तो ये दाएं बाएं दाएं बाएं ऑसिलेट करने लगा, तो पहले तो प्रूफ करो कि ये एस एच एम करेगा, और अगर एस एच एम करेगा तो टाइम पीरियड निकालो, फ्रीक्वेंसी निकालो, ये सब पूछा जाता है हमसे। तो बोले देखो भाई मैंने घुमा दिया ऐसे तो उस पर, उस पर Torque लगेगा ऐसे, ये लगेगा Torque, और ये कौन सा Torque कहलाएगा, रिस्टोरिंग Torque, रिस्टोरिंग Torque कहलाएगा। हम घुमाए हैं ऐसे, देखो ऐसे भैया वो लगेगा ऐसे, क्यों, क्योंकि माइनस एम से प्लस एम के तरफ होता है ये एम का डायरेक्शन, देखो माइनस एम से प्लस एम, एम हो गया, और ये है बी इधर, दिस इज थीटा, तो लगेगा M cross B, M cross B, यानी इधर रोटेट करेगा, ठीक है। तो जब भी हम रोटेट करते हैं ना बच्चों, कैसे रोटेट करते हैं, हमेशा स्लोली रोटेट करते हैं। क्या करते हैं, हमेशा स्लोली रोटेट करते हैं ताकि नेट एक्सेलरेशन जीरो हो, है ना। चलो देखो लिखते बताता हूं एक मिनट भाई, ठीक है। हमने जब रोटेट किया थीटा तो बताओ उस पर रिस्टोरिंग Torque क्या लगेगा, तो बोलेंगे कि रिस्टोरिंग Torque जो लगेगा, restoring torque on the dipole, restoring torque on the dipole, बोले ना जब भी कुछ लिखोगे रिस्टोरिंग फोर्स, जैसे ये लीनियर मोशन का होता है, अभी रोटेशनल मोशन का क्योंकि कुछ ही रोटेट कर रहा है तो रिस्टोरिंग फोर्स ढूंढो, उसमें माइनस लगा के कुछ लिखो क्योंकि उल्टा डायरेक्शन में लगता है, ठीक। तो रिस्टोरिंग Torque क्या हो जाएगा, तो बोले Torque का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं क्या होता है, M B sine of theta. तो ये रिस्टोरिंग Torque हो गया, रिस्टोरिंग Torque हो गया, जिसको कि मान लो टाउ से डिनोट कर दो तो ये हो गया क्या, minus M B sine of theta. Restoring torque को टाउ एस से बोल दो, जैसे रिस्टोरिंग फोर्स को ना एफ एस से बोल देते हैं, रिस्टोरिंग फोर्स ये आ गया। अब फोर्स इक्वल टू होता है मास इंटू एसेलरेशन। भैया Torque बराबर क्या होगा, तो सोचो मास बन जाता है रोटेशन चैप्टर में मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई, और एसेलरेशन ए बन जाता है रोटेशन में अल्फा, यानी कि टाउ इक्वल टू क्या हो जाएगा आई अल्फा। कहाँ से देखते हैं, यहीं से चोरी करके छाप के लिखते हैं, <laughs> है ना। एम ए बराबर क्या हो जाएगा, बोले जो भी रिस्टोरिंग Torque होगा that becomes I into alpha. ये हो गया कितना, minus M B sine of theta. ये तो एक ही क्वेश्चन आया। दूसरा बच्चों क्या होता है कि कभी भी कोई एस एच एम वगैरह हमको प्रूफ करना हो ना, जैसे पेंडुलम में डिस्प्लेस करते हैं ना, कितना एंगल डिस्प्लेस करते हैं, थर्टी डिग्री नहीं, ये सब एस एच एम पूरा वैलिड होता है for a very small displacement, zero point two degree ऐसा समझ लो। तो वेरी स्मॉल डिस्प्लेसमेंट के लिए तो ये भी जो रोटेट करो कितना, थर्टी डिग्री, फोर्टी डिग्री नहीं, एकदम हल्का सा वेरी स्मॉल। तो बोलते हैं कि, अ, here theta is very small, very small, यानी for a slight angular displacement. तो अगर थीटा बहुत छोटा होगा तो साइन थीटा जहां लिखा हुआ वहां नियरली इक्वल टू क्या आ जाएगा, थीटा आ जाएगा। रे ऑप्टिक्स पूरा पढ़े हो, पता है, है कि नहीं, साइन थीटा क्या हो जाता है, थीटा, टेन थीटा थीटा हो जाता है। यानी कि हम लोग लिखेंगे यहाँ क्या, I alpha will be equal to minus M B theta, M B theta. Anil sir आप करना क्या चाह रहे हो इसमें, बिल्कुल है ना, मेरे को भी नहीं समझ में आ रहा कि मैं करना क्या चाह रहा हूँ, तो मैं क्या करूँ। <laughs> तो भाई रोटेशन समझ में तो सच में नहीं आता है। तो हम करते क्या है पूरा रोटेशन में, हम इसको देखते हैं यहीं से चोरी करके हम छापें, क्योंकि उधर समझ में नहीं आता, बड़ा मुश्किल लग रहा है भाई, पता नहीं क्या करें अगला लाइन में, हमको पता ही नहीं चला। ये देखते हैं हमको ना, <laughs> देखो क्या करना है, फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन हमने लिख दिया, ए बराबर लिखो कि क्या, ठीक है। जैसे ही लिख दोगे ना बच्चों, इसी के अंदर आपको ना वो चीज आ जाता है क्या, एक्स यहां पर आएगा, एक्स यहां पर आएगा, जिससे पता चलता है कि आप घसकाए हो किधर, एक्स आगे छोड़ोगे ना तो एक्सेलरेशन लगेगा किधर, पीछे, यानी कि acceleration should be directly proportional to minus x. तो जो भी यहां पर कुछ आता है ना एक्सेलरेशन इक्वल टू माइनस, मान लो ये ऐसा कुछ है ऐसा, यहां पर कोई एक्स आना चाहिए, और जो ये कांस्टेंट आता है उसको हम लोग रिप्लेस क्या करते हैं, ओमेगा स्क्वायर से रिप्लेस कर देते हैं। पूरा एस एच एम यही करते हैं, पूरा एस एच एम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी मैंने बताया है ना, और ऐसे एस एच एम में भी पढ़ा है तो वो देख सकते हो वीडियो भी, ठीक है। तो जो पहले आ जाए ये इतना। तो भाई रोटेशन में हम क्या करें, ये तो लीनियर मोशन का हुआ। अच्छा सर रोटेशन में क्या करना चाहिए, तो देखो रोटेशनल एस एच एम के लिए, रोटेशनल या एंगुलर एस एच एम बोलो, ठीक है। एंगुलर एस एच एम के लिए मेरा टारगेट क्या होगा, यह एक्सेलरेशन, तो ये आ जाएगा एंगुलर एक्सेलरेशन, ठीक है। ऐसा कुछ आना चाहिए, इतना डिवाइडेड बाय जो भी आ रहा हो, मास है बच्चों तो हमको पता है यहाँ मोमेंट ऑफ इनर्शिया आएगा, आएगा। यहाँ एक्स है लीनियर डिस्प्लेसमेंट, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट आना चाहिए। कट कॉपी पेस्ट मैं कर रहा हूँ, यानी आपने जरूर रोटेट किया होगा थीटा, तो एंगुलर एक्सेलरेशन लगा होगा ऑपोजिट डायरेक्शन। ये लेते आओ, जो भी आएगा ना Angular acceleration will be equal to जो ये दिख रहा है ना, इसको ओमेगा स्क्वायर से हम क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे इस इक्वेशन और इस इक्वेशन से। तो ये पूरा बन जाएगा ओमेगा स्क्वायर, ओमेगा के अंदर टू पाई बटे टी यानी कि टाइम पीरियड छुपा हुआ होता है। तो रोटेशन ना समझ में आए, खुशी मनाना कि मेरे को क्योंकि इधर आता है इसको देख के छाप देंगे तो मेरा तो आंसर आ ही जाएगा, ठीक। तो अल्फा और माइनस थीटा आना चाहिए। क्या यहाँ अल्फा माइनस थीटा के बराबर है, दिख रहा है देखो, यानी अल्फा ये हो जाएगा माइनस देखो M B divided by I, देखो आया ना आई इधर, और ये कुछ थीटा है, बिल्कुल उसको आना ही पड़ेगा अल्फा इक्वल टू कुछ इंटू थीटा, जिसे पता चलता है आप थीटा घुमाए इधर भैया एक्सेलरेशन लगे ऑपोजिट डायरेक्शन में। हेंस ये क्वेश्चन नंबर वन हो गया या टू, ये क्वेश्चन नंबर टू हो गया। बच्चों जो भी ये है we will replace it by क्या, ओमेगा स्क्वायर थीटा से हम लोग कर देंगे रिप्लेस, क्योंकि जानते हैं कि एस एच एम में यही होता है, है ना। तो ओमेगा स्क्वायर जैसे करेंगे तो बोले कि फ्रॉम इक्वेशन टू एंड थ्री अगर कंपेयर करोगे तो देखो ओमेगा स्क्वायर इसके बराबर आ जाएगा, किसके बराबर आ जाएगा, M B divided by I. Hence omega बराबर रूट अंडर आ जाएगा कितना, M B divided by I. Equation number हो गया फोर। लिख लो बढ़िया से, ठीक है, इसको भी लिख लो। जो भी ये सब कॉन्सेप्ट ना बड़ी जरूरी होता है कि कैसे ये कर रहे हैं। नजर के सामने जिगर के पास कोई रहता है वो हो तुम। लिख लिए, चलो ठीक। अब जैसे ओमेगा आया हम टाइम पीरियड कैसे लिखे, तो बोले भैया ओमेगा के अंदर छुपा हुआ होता है टू पाई बटे टी, ये आ जाएगा M B divided by I. तो अब क्या करें, इसको पलटी करो, इसको पलटी करो, तो टी बटे two pi will be equal to root under ये हो जाएगा I divided by M B, यानी कि टाइम पीरियड ऑफ Oscillation मेरा आ जाएगा कितना, तो टी बराबर बोलेंगे टू पाई इधर मल्टीप्लाई कर दो तो two pi I divided by M B, ये हो जाता है time period of oscillation of the freely suspended magnet which has magnetic dipole moment, moment of inertia. Inertia मतलब क्या, कोई उसका मास तो होगा ही मैग्नेट का, रोटेट करेगा, कितना भारी रोटेशन होता है, कितना आसान रोटेशन होता है पता है, वो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताता है। पूरा फीलिंग के साथ रोटेशन पढ़ाए हुए हैं, तो किन्हीं को दिक्कत लगे कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया कहीं फॉर्मूला तो नहीं है, गलत, फॉर्मूला बाद में होता है, पहले समझंती विद्या <laughs> कि हमें रोटेट करना आसान है कि मुश्किल, वो ये बताता है। हो गया। अब यहीं से टाइम पीरियड निकल गया ना, फ्रीक्वेंसी पूछेगा तो क्या कर देंगे वन बटे टी, तो जो है टाइम पीरियड उसको पलट दो, यानी कि वन बटे टू पाई हो जाएगा रूट अंडर कितना, M B divided by I. This is the frequency of oscillation of the Bar magnet in a magnetic field. अब जैसे देखो ये आया ना टू पाई आई बटे एम बी, देखो एक रिजल्ट बताता हूँ बच्चों, रिजल्ट magnetism के अंदर जब कोई एक बार मैग्नेट प्लेस्ड था, पहले इक्विलिब्रियम हमने रोटेट कर दिया तो देखें कि टाइम पीरियड का आंसर आया टू पाई रूट अंडर कितना है, देख लो बच्चों, आई बटे एम बी, ठीक है, तो ये है आई बटे एम बी। अच्छा ठीक है, क्या इलेक्ट्रोस्टैटिक में हम पढ़े थे? बिल्कुल पढ़े थे। वो magnetic field था, इलेक्ट्रिक फील्ड था। Dipole ऐसे रखा हुआ था, Dipole देखो ऐसे रखा हुआ था, minus Q plus Q in the direction of electric field. Equilibrium हम रोटेट कर देते हैं इधर, ये गिरता है इधर धड़ाक से, यानी कि इस पर ये गिरना चाहता है इधर, दिस इज रिस्टोरिंग Torque. हम इधर रोटेट कर दिए, ये गिरना इधर चाहता है, रिस्टोरिंग Torque, सेम कॉन्सेप्ट। तो यहाँ पर जब डेराइव किए थे आंसर क्या आया था, विश्वास करोगे, टू पाई अंडर रूट क्या मोमेंट ऑफ इनर्शिया था आई बटे था M B, magnetic dipole moment, ये electric dipole moment, magnetic field, ये इलेक्ट्रिक फील्ड, यही आंसर आया था। नहीं लग रहा कि छपाई कार्यक्रम हो रहा है बच्चों, क्या उसको बोलते हैं छपाई कार्यक्रम। ये पढ़ो तो वो लिख दोगे, या फिर वो पढ़े तो ये लिख दोगे, आंसर भी क्या है, कट कॉपी पेस्ट, ठीक है। तो इसको लिख लो रिजल्ट के रूप में, जब आए तो ऑप्शन टिक कर देना, न्यूमेरिकल इस पर आया तो। नेक्स्ट देखो क्या है, Potential energy of a magnetic dipole placed in a uniform magnetic field. क्या इसका मतलब हुआ कि कोई Dipole इस तरह से है, देखो minus M plus M, theta one initially angle पर जो है रखा हुआ है, और ये क्या है भाई, तो ये magnetic field का डायरेक्शन है। तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन इधर भी जो बना क्या है, magnetic field का डायरेक्शन है, ठीक है। माइनस एम से प्लस एम के बीच ये क्या होगा, एम, कैपिटल एम का डायरेक्शन, ये है बी, इनिशियली थीटा वन पर है। बोलता है कि Potential Energy क्या होगा भाई इस Dipole का जो रखा हुआ magnetic field में, तो बोले पूरे फिजिक्स में Potential Energy आता कहां से है, तो बोलते हैं देखो ये धरती है सरफेस, उस पर एक कलम रखा हुआ है कोई मास, कितना potential energy surface of the पर जीरो। तो बोले ग्रेविटी किधर लग रहा है, देखो नीचे, एमजी किधर लग रहा है, नीचे। तो जिधर एमजी लगता है ना उसके ऑपोजिट में ना एक एक्सटर्नल आदमी को पकड़ करके उसको ऑपोजिट डायरेक्शन में उठाना पड़ता है। तो हम करेंगे काम, कौन, एक्सटर्नल आदमी। दो होता है फिजिक्स के अंदर बच्चों, पोटेंशियल से पढ़ाते आ रहा हूँ और वर्क एनर्जी पावर और रोटेशन में जबरदस्त पढ़ा है कि वर्क डन बाय कंजर्वेटिव क्या और वर्क डन बाय एक्सटर्नल क्या। आप अपना कॉपी खोलो और एकदम जहां नाम लिखते हो ना, नेम अपना Anil Kumar जैसे लिखते हो, वहीं पर देखना कुछ मैंने लिखाया है, लिखा होगा। जो भी बच्चे नहीं लिखे हैं ना, पोटेंशियल चैप्टर जाकर के देखो बच्चों, या वर्क एनर्जी पावर पहले देखना, लिख लो कॉपी के कवर के ऊपर। ग्रेविटी जो होता है एमजी ना, वो होता है क्या, कंजर्वेटिव फोर्स। कंजर्वेटिव फोर्स जिधर लगता है ना, उसके ऑपोजिट में अगर कोई आदमी किसी चीज को पकड़ करके ऊपर लेके जाएगा ना, तो वो करेगा काम। कैसा काम करेगा, पॉजिटिव। क्यों? क्योंकि मैं फोर्स लगाऊंगा ऊपर, डिस्प्लेसमेंट भी है ऊपर, फोर्स डिस्प्लेसमेंट एक ही तरफ, पॉजिटिव वर्क डन।
मैंने काम किया पॉजिटिव वर्क डन 50 जूल, मैं थक गया, तो मैं थक गया तो मेरा थकावट किधर गया? तो energy can neither be created, अंग्रेजी है, nor be destroyed, it can only be transfer from one form to another. तो हमने जो काम किया भैया वो काम कहाँ गया? तो मेरा काम जो मैं थक गया ना 50 जूल करके, वो चला जाता है उस बॉडी के अंदर, हालांकि सटीक है उस सिस्टम के अंदर जाता है बच्चों, लेकिन समझने के लिए चला गया उस बॉडी के अंदर in the form of potential energy. कैसे? सरफेस ऑफ द अर्थ पर बड़ा सा पत्थर को उठा के ले जा बिस्तल्ला पे रख दो और उसके बाद छोड़ो, वो गिरेगा मुड़ी पर नीचे जमीन पर, मुड़ी फट जाएगा। समझ में आता भैया उसके अंदर ताकत <laughs> स्टोर हो गया था, ठीक है। तो हम 50 जूल करेंगे ना काम, तो 50 जूल भी मतलब 50 जूल ही उसके अंदर एनर्जी स्टोर होगा, ठीक है। ये कहानी है। तो देखो क्या है, ये बी ये एम रखा हुआ है थीटा एंगल पर, ये गिरना चाह रहा है इधर, देखना जरा, है ना, ये गिरना चाह रहा है बच्चों इधर, और Torque लगा करके कितना Torque लगता है हम लोग जानते हैं, एम बी साइन थीटा। तो अभी थीटा वन पर है तो थीटा वन लग रहा होगा, तो ये गिरना इधर चाह रहा है, ठीक है भैया। एनर्जी कब स्टोर होता है? ये कलम देखो, गिरना किधर चाह रहा है, नीचे, ठीक है। एनर्जी कब स्टोर होता है? जब उसके अपोजिट डायरेक्शन को लेकर के जाएगा तब। अच्छा, तो गिरना इधर चाह रहा है, एनर्जी कब स्टोर होगा? तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में पकड़ करके अगर कोई लेके गया Dipole को, तब करेगा वो काम। तो यहां से ऐसे लेकर के जाएगा तो ये करेगा कौन? वर्क डन बाय एक्सटर्नल, बाहर वाला आदमी काम करेगा। लेट Dipole को यहां से लेकर के बच्चों वो लेकर के चला गया यहां, यहां से, ठीक है, यहां लेकर के चला गया। तो बोलते हैं कितना एंगल पर लेकर के गया, तो बोलते हैं लेट जो है ना इनिशियली हॉरिजॉन्टल लाइन से थीटा वन था, अब जो है ना वो लेके चला गया कितना, थीटा टू तक लेके चला गया, यानी थर्टी पर रखा हुआ था, हम भैया यहाँ से सिक्सटी तक ले जाके खड़ा कर दिया उसको। तो बेसिकली हम काम कहाँ से किए, कहाँ से कहाँ तक किए, देखो यहीं से बेसिकली यहीं तक ले जाने में काम किए हैं। This is work done by the external. तो हम Torque किधर लगाएंगे बच्चों, तो बोले जितना से ये नीचे गिरता है ना उतना ही फोर्स, हालांकि Torque है तो उतना ही Torque हम इधर लगाना पड़ेगा, और यहां से लेकर के यहां तक हम डिस्प्लेस कर देंगे, तो बताओ कि कितना काम करेंगे। तो ये जो काम हम करते हैं ना वर्क डन बाय एक्सटर्नल, हमेशा ये कैसा होता है पता है, स्लोली वर्क डन किया जाता है। तो थोड़ा कॉन्सेप्ट समझो जरा। Work done by the external agent, work done by external agent is always done slowly, always done slowly. क्यों स्लोली किया जाता है? तो भैया स्लोली फिजिक्स में स्लो का मतलब होता है बहुत स्लो का एसेलरेशन हो गया यानी जीरो। एसेलरेशन क्या हो गया बच्चों, जीरो। अब मैं बताता हूं, मान लो धरती पर ऐसे है कोई एक ब्लॉक रखा हुआ, फोर्स से समझाता हूं, एमजी लगा नीचे, एम जी लगा नीचे, दिस इज ग्रेविटेशनल फोर्स। मैं इसको अगर ऊपर उठाना चाहूँगा एच हाइट तक ले जा करके, तो मेरे को एक्सटर्नल फोर्स लगाना पड़ेगा किधर, ऊपर। तो भाई यहाँ पर ऊपर लेकर के जाएंगे तभी पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होगा। तो हम जो फोर्स एक्सटर्नल लगाएंगे ऊपर लेके जाएंगे बच्चों, यहाँ पर फिर से हम कैसे लेके जाते हैं पता है, स्लोली। स्लोली का मतलब होता है एक्सेलरेशन जीरो। तो सोचो जरा कि ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है एफ जी नीचे, हम लगा रहे हैं ऊपर, और भाई एक्सेलरेशन है जीरो क्योंकि स्लोली लेके जाना है, इसलिए स्लो लेके जाते हैं ताकि उसमें काइनेटिक एनर्जी ना आए। एक्चुअली ये पोटेंशियल एनर्जी ना वर्क एनर्जी पावर चैप्टर बच्चों उसके अंदर पढ़ा है, ठीक है। तो अगर और अंदरूनी जाना होगा तो चैप्टर पढ़ लेना, सब पूरा डिटेल में आ जाएगा। चलो देखते हैं एक्सेलरेशन जीरो। तो एक्सेलरेशन जीरो का एक्सप्रेशन लिखोगे कैसे, तो बोले लेट ये जा किधर है, देखो जरा ऊपर जा रहा है तो ऊपर फोर्स लगा, कैसे लिखते हैं कोई भी चीज़, कोई मास है ना तो लिखोगे net force equal to mass into acceleration. भाई नेट फोर्स क्या जा रहा है ऊपर, तो बोले एफ एक्सटर्नल ऊपर है और ग्रेविटेशनल वाला नीचे है, इक्वल टू होगा मास इंटू एक्सेलरेशन, लेकिन एक्सेलरेशन है जीरो। इट मीन्स दैट कि देखो F external minus gravitational is equal to zero. Hence बोलेगा ना कोई कि ऊपर कितना फोर्स लगाओगे भाई, तो बोलेंगे क्या, जितना नीचे फोर्स लगता है ना ग्रेविटेशनल, तो उतना ही फोर्स लगा करके मुझे ऊपर लेके जाना पड़ेगा, सच that उसमें जाकर के पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होता है। नहीं तो डाउट लगता है कि यार एमजी नीचे लग रहा है तो मेरे को एमजी से ज़्यादा लगाएंगे तब नहीं ऊपर जाएगा। नहीं बच्चों, सेम फोर्स लगा करके ऊपर जा सकता है। कैसे, एक्सेलरेशन जीरो हो, यानी ठीक है ऊपर जब जाओगे ना एक्सेलरेट नहीं करेगा, यानी उड़ियाते हुए नहीं जाएगा, स्लोली जाएगा। तो स्लोली जाएगा ना, कांस्टेंट वेलोसिटी से जाएगा देखो। और अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से जाने का मतलब क्या होता है, एक्सेलरेशन जीरो। तो गाड़ी दो तरीके से बाइक चला सकते हैं। कैसे, एक तो है कि घर घर उड़िया दिए तो उड़िया गया तो एक्सेलरेशन, <laughs> दूसरा होता है कांस्टेंट वेलोसिटी से 20 किलोमीटर पर आवर से मैं जा रहा हूँ। अब 20 किलोमीटर पर आवर से कर रहे हैं तो ना घर घर मैं कर ही नहीं रहा हूँ, चुपचाप ऐसे किया और गाड़ी चल रही, तो भैया गाड़ी चलती है। तो एक्सेलरेशन जीरो का मतलब क्या हो जाता है, कांस्टेंट वेलोसिटी से बेसिकली हमें ऊपर लेकर के जाना होता है। तो जितना नीचे फोर्स लगे ना उतना ही सेम फोर्स लगाओ, ठीक है। यहां से हमें समझ में आता है कि जितना Torque नीचे लग रहा है ना, तो एक्सटर्नल जो बच्चों सेम उतना ही Torque मेरे को लगाना पड़ेगा, तब स्लोली जाएगा, ठीक है। तो Torque एक्सटर्नल की अगर बात करें, this will be equal to same M B कितना, लेट साइन थीटा है तो साइन थीटा मतलब नहीं होता इनिशियली लेट इट बी, ऐसे हटाओ थीटा वन, पहले अभी कॉन्सेप्ट बता रहा हूं ना, रुकना एक मिनट, कि मान लो इधर एम बी साइन थीटा लग रहा है तो सेम Torque लगाना पड़ेगा ऊपर स्लोली लेके जाएंगे तब यहाँ से लेकर के यहाँ तक जाके काम करोगे फिजिक्स में, ठीक है। अब भैया फिजिक्स है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक कोई डायरेक्टली यहाँ से यहाँ छड़पा नहीं सकता है। दुनिया में कोई सडनली आगे बढ़ता है नहीं कि आज रातों रात करोड़पति, नहीं भैया, उसको टाइम लगेगा, धीरे धीरे एक एक रुपया एक एक रुपया करके तब करोड़पति <laughs> एक के रात में नहीं, बहुत मेहनत उसके पीछे होता है। यानी यहाँ से यहाँ डायरेक्ट नहीं, तो कैसे, तो पता है पहले थोड़ा सा काम करो, यानी थोड़ा सा घसकाओ तो थोड़ा सा काम करेंगे डी डब्ल्यू, और वही D W D W D W D W यहाँ से लेकर के यहाँ तक इंटीग्रेट करेंगे, तब जाके आएगा मेरा एक्सटर्नल वर्क डन। जो हम टोटल काम करेंगे वही हो जाएगा potential energy stored in the क्या हो जाएगा, dipole. अब इतना बड़ा कहानी था इसके पीछे, बताओ, लिख लो बच्चों, लिख लो, बड़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, वरना क्या होता है ना, अक्सर ये सब पॉइंट ना क्लियर ही नहीं होता है कि क्या है जीरो, का है एक्सटर्नल, बस फॉर्मूला लगा दिया D W equal to tau D theta, ठीक है, हो रहा है सब दुनिया में। भैया का है स्लोली, ये सब कॉन्सेप्ट जाना बड़ी जरूरी होता है। एनसीईआरटी में देखोगे तो बस वो एक लाइन लिख देगा स्लोली विदाउट एक्सेलरेशन, बस। अब आप समझो, समझो पूरा उसका क्या मतलब है। तो क्या करें, तो सबसे पहले लिखेंगे let the torque acting on the dipole, क्या बोलेंगे, let the torque acting on the dipole, ठीक है, when it is placed, when it is placed at an angle theta, at an angle theta with the magnetic field, with the magnetic field B। देखो क्या लिख रहे हैं बच्चों कि let the torque acting on the dipole, मतलब ना magnetic field से थीटा एंगल पर है, वेरिएबल थीटा एंगल पर है, तो उस समय कितना Torque लग रहा होगा। तो बोले let the torque acting on the dipole when it is placed an angle theta with the magnetic field B कितना, तो बोलेंगे Torque इक्वल टू हो जाएगा M B sine of theta, इतना लग रहा है, इतना लग रहा है। तो एक्सटर्नल Torque हमें जो लगाना पड़ेगा कितना लगाना पड़ेगा, सेम, समझ में आ गया, जितना नीचे उतना ही ऊपर लगाना पड़ेगा। तो बोले small amount of work done कितना करना पड़ेगा, देखो थोड़ा सा पहले घसकाओ डी थीटा से, तो बोलेंगे small amount of work done by the external agent, कौन काम करेगा, हम, है ना, तो by the external agent, external agent in rotating, in rotating the dipole, the dipole slowly, slowly, और स्लोली का मतलब होता है कि एक्सेलरेशन जीरो, ठीक है, in rotating the dipole slowly, slowly by an angle, by an angle कितना, डी थीटा। तो भैया ये डी डब्ल्यू जो आएगा बच्चों एक्सटर्नल, वो किधर आएगा सोचो जरा, तो Torque भी इधर और डी थीटा भी किधर होगा, इधर ही होगा, दोनों सेम डायरेक्शन में हो जाएगा। तो क्या बोल देंगे, tau into D D theta. देखो ये हो जाएगा उधर जो हम लगा रहे हैं टाउ एक्सटर्नल, और इधर ही हम घसका रहे हैं डी थीटा, है कि नहीं।
ये गिरना इधर चाह रहा था लेकिन हम इधर लगा रहे हैं, तो भाई हमने Torque लगाया कितना, सेम लगाना पड़ेगा। डी थीटा थोड़ा सा घसकाते हैं और वही D theta D theta D theta D theta कहाँ से कहाँ तक लेके जाएंगे, तो बोले कि इनिशियली थीटा वन पर रखा हुआ था और हमको ले जाकर के थीटा टू पर खड़ा कर देना है, यानी D theta D theta will change from theta one से लेकर के थीटा टू तक। तो बताओ कि कितना एक्सटर्नल वर्क डन करोगे, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, तो बोलेंगे M B sine theta I into क्या हो जाएगा, D theta, this is D W क्या हो गया, एक्सटर्नल। तो भैया देयरफॉर टोटल वर्क डन क्या बोल देंगे बच्चों, therefore total work done in rotating, in rotating the dipole, in rotating the dipole from angle theta one to theta two, theta one से लेकर के थीटा टू तक चले जाओ, तो बताओ कि कितना टोटल वर्क डन करोगे, यानी कि इंटीग्रेट कर देंगे डी डब्ल्यू एक्सटर्नल कहाँ से कहाँ तक, तो बोले जीरो से लेकर के लेट टोटल डब्ल्यू हो गया कितना, work done by the external total कितना होगा, और ये हो जाएगा एम बी साइन थीटा है, बोले भैया डी थीटा डी थीटा ना थीटा वन से लेकर के थीटा टू तक हो गया एम बी, एम बी, बस इंटीग्रेट कर दो, जो आंसर आ गया। तो सिर्फ ना स्टेप्स पर ध्यान दो, आंसर का टेंशन मत लेना, आंसर के लिए तो शॉर्ट ट्रिक है कि कैसे सब चीज याद रखो, उसके लिए तो टेंशन ही ले लेना है। तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये बन जाएगा वर्क डन बाय एक्सटर्नल, इतना हो गया, ठीक। एम बी ले लो बाहर, तो इंटीग्रेशन किसका हो जाएगा, साइन थीटा का, और साइन का इंटीग्रेशन क्या होता है, minus cos theta, sine theta D theta का माइनस कॉस थीटा, कहां से कहां तक, थीटा वन से थीटा टू, सेम काम कर रहे हैं जो इलेक्ट्रोस्टैटिक में किए थे, ठीक। माइनस एम बी गया बाहर, कॉस थीटा रहने दो, थीटा वन से थीटा टू तक, माइनस एम बी हो गया बच्चों यहाँ, और ये देखो पहले रख देंगे कॉस थीटा टू और ये हो जाएगा minus cos theta one. This is the total work done by the external agent, यही आंसर आया है, यही आंसर आया। एक सेकेंड रुकना जरा, इक्वेशन वन किसी को नंबरिंग दी है, ठीक है ना, इतना। तो टोटल वर्क डन कितना हुआ बच्चों, तो minus M B cos theta two मतलब क्या, फाइनल एंगल, और ये क्या है, इनिशियल एंगल। तो बोले this work done by the external agent gets stored in the system in the form of potential energy. क्या लिख देंगे, this work done by the external agent, by the external agent, agent gets stored, gets stored in the dipole. देखो लिखते हैं आप लोग को समझाने के लिए कि हाँ in the dipole in the form of potential, लेकिन एक्चुअली वो dipole में नहीं होता, वो एक्चुअली सिस्टम के अंदर होता है पूरा, लेकिन चलेगा। Gets stored in the dipole in the dipole in the form of potential energy, in the form of potential energy, in the form of potential energy. और Potential Energy को यू से डिनोट करते हैं, तो देयरफॉर मेरे पास फॉर्मूला बन जाएगा बच्चों यू इक्वल टू क्या, अगर ये 50 जूल है तो 50 जूल सेम हो जाएगा, तो बोले माइनस एम बी ये हो जाएगा कितना कॉस थीटा टू, अब minus cos theta one, cos theta two minus कितना कॉस थीटा वन, फाइनल आंसर हो गया। तो minus M B cos final minus cos initial, ठीक है। देखते हैं जरा अब यहां पर कुछ स्पेशल केसेस है बच्चों, जो आंसर आया है आया है उसी स्पेशल केस में बहुत अच्छा चीज यहां से निकालूंगा, देखना क्या आंसर आया है। तो बोलेंगे सिंस यू बराबर ना ऐसा कुछ आया है minus M B cos final minus cos initial, ठीक है। बोलता है क्या केस वन में, if initially dipole is placed perpendicular to the magnetic field, यानी कि शुरू में ही बोलता है कि magnetic field इधर है, ठीक, dipole परपेंडिकुलर है, यानी कि मान लो कि अगर dipole इस तरह से रखा हुआ होता माइनस एम प्लस एम, तो एम इधर हो जाता, तो कितना एंगल है देखो जरा 90 डिग्री, कितना है 90 डिग्री। तो इनिशियली अगर परपेंडिकुलर होता तो थीटा वन कितना हो जाता 90 डिग्री। और बड़ा मस्त है बच्चों कि अगर थीटा वन 90 डिग्री हो ना शुरुआती, देखो कॉस थीटा यहां पर आया हुआ है, कॉस 90 रखोगे आंसर जीरो हो जाएगा, यानी कहीं ना कहीं इसलिए ऐसा कुछ किया गया ना, ये स्टैंडर्ड को एक वेरिएबल मतलब कुछ लिया गया कि थीटा 90 ले लो, सच that cos theta यानी कॉस 90 जीरो हो जाता है। इस पोजीशन को बोला जाता है स्टैंडर्ड पोजीशन में समझो कि रखा हुआ है। क्या बोलते हैं, तो बोले भाई थीटा वन इक्वल टू जो 90 डिग्री है इट इज नोन एज क्या, स्टैंडर्ड पोजीशन। तो कभी कभी ऐसे नहीं बोलेगा कि परपेंडिकुलर है, बस बोलेगा कि dipole is placed in standard position, समझ आना ओहो 90 डिग्री पर है, ठीक। Perpendicular to magnetic field and then it is rotated to an angle theta. अब बोलता है कि इसको रोटेट कर दिया गया, मान लो कि रोटेट करके ला करके ऐसे रख दिया गया है, तो ये तो थीटा 190 था, अब कितना एंगल बना रहा है, तो बोलता है कि अब थीटा बना रहा है, यानी कि अब बोलेंगे यहां से यहां दिस इज थीटा टू जो है वो क्या है, थीटा क्या है, मतलब इनिशियली परपेंडिकुलर है, ठीक है। बाद में कोई भी एंगल पर रख दो, तो चाहे 120 हो चाहे 30 डिग्री हो, कुछ भी, लेट इट बी थीटा। तो क्या होगा, तो बोले कि थीटा टू जो है एनी एंगल है थीटा, तो आंसर क्या आएगा वो देखना जरा। आंसर आया minus M B cos theta two है, थीटा पर ले जाके रख दिए, कुछ भी हो सकता है, और माइनस कॉस कितना 90, ये कॉस 90 को बड़े हिसाब से रखा गया, कॉस 90 क्या हो जाएगा स्वाहा, यानी Potential Energy देखो मेरे लिए आ रहा कितना minus M B cos theta. तो ये एक ना ब्रह्मास्त्र रिलेशन आ गया मेरे लिए बच्चों कि Potential Energy क्या minus M B cos theta. तो इसमें एक ही एंगल है, तो एक ही एंगल अगर हो तो क्या समझेंगे, दो एंगल हो तो क्या समझेंगे। एक ही एंगल हो मतलब अंडरस्टूड है कि शुरुआती एंगल वो परपेंडिकुलर था, कॉस 90 जीरो हो गया, ठीक है। तो बोलेगा ना ये dipole is placed at 60 degree, बताओ कि कितना Potential Energy, तो सवाल बोलेगा अच्छा एक ही एंगल है तो minus M B cos theta.
दो एंगल बोल दे कि इनिशियली है 30 डिग्री पर, बाद में लेकर के चले गए हम 60 डिग्री पर, तो थीटा वन थीटा टू पता है तो रख देंगे ऐसे करके, ठीक, कोई बात नहीं, लिख लीजिए इसको। तो u इक्वल टू हम क्या करें, तो बोले u इक्वल टू इसको हम लोग लिख सकते हैं बच्चों ए बी कॉस थीटा को क्या लिख सकते हैं, ए डॉट बी, यानी कि U B sorry M B cos theta को हम लोग लिख सकते हैं माइनस एम डॉट बी। एक एंगल हो तो ये यूज करिए। अब यहीं से एक नोट पॉइंट मैं बना देता हूं बड़ी इंपॉर्टेंट, कि बोलेगा ना कि मान लो थीटा वन पर रखा हुआ तो इनिशियली कहाँ है थीटा वन, तो डायरेक्ट यूज कर दो कितना, तो बोले minus M B cos theta one, देख लो बड़ा बढ़िया, थीटा वन है तो ये you one हो जाएगा कि बताओ कितना Potential एनर्जी। अगर बोलेगा you to तो ये बोल देगा minus M B cos theta two, देख लो जरा टू है तो टू, वन है तो वन, थर्टी डिग्री पर है तो कितना Potential एनर्जी, लो भाई, सिक्सटी डिग्री पर कितना, तो लो भाई आंसर। अब यहीं पर तो नाइन्टी डिग्री रख दो जरा, एक एंगल का खासियत देखो नाइन्टी डिग्री है तो हाँ तो नाइन्टी डिग्री है तो जीरो Potential एनर्जी होगा क्योंकि कॉस नाइन्टी जीरो हो जाता है। तो इसका हम यूज करते हैं, इसका हम यूज करते हैं। अब जैसे you one you to आया ना, अब यहां से बोला जाए बच्चों कि हमें वर्क डन बाय एक्सटर्नल कितना होगा, तो भैया हम जानते हैं वर्क डन बाय एक्सटर्नल कितना होता है, डेल्टा यू। कितना होता है, डेल्टा यू। डेल्टा का मतलब होता है चेंज, चेंज मतलब हमेशा होता है फाइनल माइनस इनिशियल। इनिशियल है वन, बाद में हम लेकर के चले गए टू पर, तो वर्क डन बाय एक्सटर्नल बोलेगा delta U, U two minus U one, यहीं पर देख लो व्हाट इज यू टू, तो बोलेंगे minus M B cos theta two है ये, माइनस यू वन कितना है तो minus M B cos theta one है। समझना एक बात बच्चों, work done by external delta U होता है, बहुत आप चैंपियन हो चुके हो इसमें ना, बहुत बार पढ़ा है। Work done by conservative minus delta U होता है, यानी यहाँ पूछता है work done by magnetic field तो माइनस डेल्टा यू करेंगे, कंजर्वेटिव, ठीक है ऐसा। अच्छा, work done by external delta U जो U two minus U one हुआ, ध्यान से समझो, सिंस यू टू में देख लो ये फॉर्मूला में बच्चों माइनस लगा हुआ है, यू वन में भी ना माइनस लगा हुआ है, तो इसको जब सॉल्व करोगे तो भाई माइनस माइनस आ गया प्लस और ये माइनस, यानी ये आ रहा है कैसा, M B cos theta one आगे आ गया और वो पीछे चला गया M B cos theta two, यानी कि एम बी ले लो कॉमन, आंसर आ रहा है कितना, cos theta one minus cos theta two. समझने वाला चीज है, this is work done by external. अक्सर वर्क डन बाय एक्सटर्नल ही पूछता है magnetism के अंदर कि कितना काम करेगा वो समझो। डेल्टा मतलब होता है चेंज, चेंज मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, यानी कि टू माइनस वन होना चाहिए। भैया फॉर्मूला में टू माइनस वन नहीं आया, वन माइनस टू आया, क्यों क्यों? क्योंकि ना ये यू में माइनस लगा हुआ है इसलिए ऐसा गड़बड़ हुआ। अगर यू होता है M B cos theta positive तो पॉजिटिव रहता, ये भी पॉजिटिव रहता तो सीधे सीधे theta two minus theta one आता, यानी भैया इसके अंदर ही माइनस, इसीलिए मामला गड़बड़ हो गया, यहाँ पलट करके आंसर आता है। तो हम बोलेंगे work done by external delta U, ठीक है, डेल्टा मतलब होता है फाइनल माइनस इनिशियल, यानी कि theta two minus theta one, लेकिन फॉर्मूला माइनस है तो पलट करके लिख देंगे theta one minus theta two, यानी समझ में आ गया। डायरेक्ट इस रिजल्ट का मैं करने वाला हूं यूज। तो ये कैसा रिलेशन है मेरे लिए, this is वेरी इंपॉर्टेंट रिलेशन, ठीक है। तो केस वन हमें समझ में आया। आते हैं केस टू पर बच्चों। बोलता है कि स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन क्या है? तो भैया स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब होता है ना कि अगर थीटा कितना डिग्री हो, जीरो डिग्री हो, बस रखा हुआ जीरो डिग्री पर। इक्विलिब्रियम में देखो गौर करके, पैरेलल, या तो पैरेलल हो या एंटी पैरेलल हो तो इक्विलिब्रियम में रहता है बिल्कुल। तो magnetic field हो ऐसे और dipole इस तरह से रखा हुआ हो, थीटा जीरो का मतलब क्या कि एम भी इधर ही हो, तो एम जीरो मतलब साउथ इधर नॉर्थ इधर, देखो साउथ से नॉर्थ के तरफ, यानी minus M plus M, theta ऐसे। तो थीटा अगर जीरो डिग्री है तो इसको हम लोग बोलते हैं स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन। तो यू बराबर क्या होगा, एक ही एंगल है रखा हुआ है, ठीक है, parallel to the magnetic field, तो क्या करें minus M B cos theta, cos zero, cos zero one होता है, यानी कि माइनस एम बी आ गया, नेगेटिव Potential एनर्जी हो गया। क्या होगा बच्चों, माइनस एम बी। तो ये स्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन है, डायरेक्ट इस रिजल्ट का यूज करेंगे। बोलेगा क्या, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम पोजीशन, ठीक है, अनस्टेबल। तो अनस्टेबल का मतलब क्या होता है कि magnetic field हो इधर और ये रखा हुआ ऐसे, देखो जरा साउथ नॉर्थ, तो magnetic dipole मोमेंट हो जाएगा इधर, है इक्विलिब्रियम तो पैरेलल या एंटी पैरेलल होगा। अनस्टेबल कब बोलते हैं, जब भैया उल्टा रखा हुआ, स्टेबल कब, जब सीधा रखा हुआ सेम डायरेक्शन में, यानी this is minus M, this is plus M, ये इधर ये इधर, थीटा इक्वल टू कितना हो जाएगा 180 डिग्री। तो जरा रखते हैं यू बराबर क्या आएगा, तो बोलेंगे माइनस एम बी कॉस कितना डिग्री 180, और बच्चों देखो माइनस एम बी तो ठीक है, कॉस 180 कितना होता है माइनस वन होता है, कॉस एक सौ अस्सी माइनस वन, माइनस माइनस क्या हो गया प्लस एम बी। तो बताए थे कि एनर्जी मतलब क्या होता है, याद है बताए थे बच्चों क्या, एनर्जी, एनर्जी का मतलब होता है पैसा, क्या होता है पैसा। तो अगर आपके पास ना बहुत खतरनाक, प्लस का मतलब क्या होता है मैक्सिमम, क्या होता है मैक्सिमम अगर पैसा हो तो आप अनस्टेबल हो जाओगे, है ना। अगर पचास हज़ार करोड़ रुपया अगर आपको सडनली मिल जाए अभी, तो आप तुरंत फ्लाइट से अमेरिका लंदन सब घूमना चालू कर दो, घर में कभी मिलबे नहीं करोगे। जब खोजने जाएंगे घर में, आज लंदन में, जब जाएंगे घर खोजने आज पेरिस में, तो अनस्टेबल हो जाओ, कहीं मिलबे नहीं करोगे। <laughs> तो बहुत खतरनाक मैक्सिमम एनर्जी, एनर्जी बहुत ज़्यादा अनस्टेबल। लेकिन अगर हम नुकसान में चले जाए भैया, एनर्जी मिनिमम, पैसा बहुत कम, हम चुपचाप घर में रहेंगे टेंशन में, ठीक। <laughs> तो स्टेबल <laughs> आप ऐसे समझ सकते हो, ठीक, कि वो किस में माइनस होगा किस में प्लस होगा। ये देखो सवाल बच्चों क्या है ये, ये सीबीएसई बोर्ड में 2012 में पूछा और यही सवाल 2020 में जेईई मेंस में आया। देखते हैं, बोलता है कि small bar magnet placed with its axis as 30, कहता है with its axis at 30 degree with an external field of इतना टेस्ला, यानी कोई एक्सटर्नल magnetic field है कितना टेस्ला का दे दिया है। बोलता है कि एक बार मैग्नेट प्लेस्ड है, उसका एक्सिस यानी कि ये एम हो जाएगा, कितना डिग्री पर प्लेस्ड है, 30 डिग्री पर प्लेस्ड है, है कि नहीं। तो थीटा इक्वल टू बच्चों कितना हो गया, 30 डिग्री। एक्सटर्नल magnetic field कितना है, 0.06 टेस्ला, 06 टेस्ला, ठीक है। एक्सपीरियंस से Torque ऑफ इतना, यानी उस पर Torque कितना लग रहा है, 0.018 न्यूटन मीटर। अच्छा Torque भी दे दिया। बोलता है the minimum work required to rotate, ये वर्क रिक्वायर्ड का मतलब क्या होता है, वर्क डन बाय एक्सटर्नल, वो होता है डेल्टा यू, ठीक है। मिनिमम वर्क रिक्वायर्ड यानी वर्क डन बाय एक्सटर्नल पूछ रहा है कि कितना, to rotate it from its stable, तो स्टेबल का मतलब समझ में आ गया, थीटा कितना होगा, 0 डिग्री। टू अनस्टेबल इक्विलिब्रियम यानी थीटा टू कितना हो गया, 180 डिग्री, है कि नहीं। पोजीशन इज क्या, तो भाई वर्क डन बाय एक्सटर्नल तो अभी हम देखें बच्चों क्या होता है, तो बोले भाई M B cos theta one minus cos theta two होता है, देख चुके हैं, theta two minus theta one, है ना। देख लो डायग्राम, ऑप्शन वगैरह है कितना, 6.4, 9.2, 7.2, चलो कैलकुलेट करते हैं। तो एम बी क्या है हमें नहीं पता, एम बी क्या है हमें नहीं पता, थीटा वन है बच्चों कितना, कॉस जीरो, इनिशियली स्टेबल से अनस्टेबल में लेकर के चला गया है 180 में, तो ये आ जाएगा एम बी कॉस जीरो होता है वन और कॉस 180 होता है माइनस वन, यानी कि ये दोनों हो जाएगा देखो कितना वन प्लस वन टू, यानी कि two M B actually answer आ रहा है ऐसा कुछ, ठीक है। ये तो वर्क डन बाय एक्सटर्नल हो गया, लेकिन एक और पैरामीटर मेरे को दे के रखा था Torque, क्या दे के रखा था, Torque. तो भैया Torque बराबर क्या होता है, ये होता है एम बी साइन ऑफ क्या होता है, थीटा। तो Torque है जीरो पॉइंट, ध्यान से देखना, जीरो वन एट एम बी हमें, अच्छा बी दे के रखा है बच्चों जीरो पॉइंट जीरो सिक्स, अच्छा अच्छा, तो बी दे के रखा है और वहां पर हमें सब्सटीट्यूट करना है, कोई बात नहीं देखते हैं। तो एम बी रहने दो और साइन थीटा कितना डिग्री है, 30 डिग्री, देखना बड़ा अच्छा से सेटिंग हो जाएगा। करते क्या है ना, बी है जो रहने दो, एम बी का वैल्यू यहां से निकाल लेते हैं बच्चों और रोजा लेकर के पुट कर देते हैं, आंसर आ जाएगा, है कि नहीं। क्यों अब बी का वैल्यू दोनों जगह पे पुट करें, तो ये कितना आ जाएगा देखो एम बी साइन थर्टी होगा कितना वन बटे टू, ये है zero point zero one eight. तो what is M B equal to, M B आ जाएगा देखो मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि zero point zero one eight into हो गया two, this is equation number two. बोलो सर आपने बी क्यों नहीं यहाँ पुट किया, देखो बच्चों मान लो मैं यहाँ पुट करूँ तो एम का वैल्यू निकलेगा, फिर इस एम का वैल्यू पुट को फिर बी का पुट करोगे तो हमें वहां दिख रहा है एम बी हमें चाहिए, तो एम बी यहीं से डायरेक्ट निकाल लो, उसको उठा करके पुट कर दे, एक ही बार में आंसर आ जाएगा, है ना।
ठीक है, चलो तो पुट करते हैं। तो एम बी का वैल्यू ऐसा कुछ है, यानी कितना आ जाएगा, तो टू इंटू एम बी कितना है, zero point zero one eight, zero point zero one eight into कितना हो जाएगा टू। तो देखो अट्ठारह दूना छत्तीस, छत्तीस दूना बहत्तर हो जाएगा, है कि नहीं, यानी बहत्तर कहीं दिख रहा है क्या, दिख रहा है, देखो बहत्तर सेवन पॉइंट टू मार दो टिक। कैलकुलेट करने की क्या जरूरत है, टेन टू द पावर, अलग अलग जब ऑप्शन हो ना तो कुछ कैलकुलेट वैलकुलेट मत करो, डायरेक्ट लास्ट में दिखा जो मार दो। <laughs> चल अब लिख लेते हैं, तो कितना आ जाएगा हज़ार नीचे, तो आ गया अठारह दूना छत्तीस दूनी बहत्तर डिवाइडेड बाई हज़ार, तो सेवन पॉइंट टू दिया हुआ है बच्चों, तो ऐसा करो सेवेंटी टू बटे टेन यहाँ रहने दो इंटू हंड्रेड ऐसे कर दो, सच दैट ये वाला चला जाता है साइंटिफिक नोटेशन में, सेवन पॉइंट टू हो जाएगा देखो, और ये गया ऊपर, यानी कि साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट हो गया सेवन पॉइंट टू और वो उधर चला गया तो ten to the power minus two joule हो जाएगा। This is work done by the external agent. बिल्कुल इलेक्ट्रोस्टैटिक जैसा है, इसीलिए इसमें कोई मतलब नहीं होता ना, कोई, कोई कॉम्प्लेक्सिटी का सवाल ही नहीं है। Seven point two into ten to the power minus two joule. तो ये देखो ऐसा पूछा था। नेक्स्ट सवाल आते हैं, देखो ये देखो क्या है, एक सवाल है बच्चों, जेईई मेंस दो हज़ार तीन में पूछा गया, ठीक है, उसको NEET ने दो हज़ार नौ में पूछा, फिर NEET का मन नहीं भरा, उसने दो हज़ार बारह में फिर पूछा कि कोई बच्चा ऐसा तो नहीं कि पीछे वाला सवाल नहीं पढ़ के आया, फिर पूछा। एच सी वर्मा बोले मैंने पहले से देखे रखा, ठीक है भाई सब अपना फर्ज निभा रहे हैं तो अब हम बना लेते हैं उसको। <laughs> ये चार ऑप्शन है मेरे पास। बोलता है क्या, a bar magnet having a magnetic moment of इतना, तो मैग्नेटिक मोमेंट है कितना, one into ten to the power four joule per tesla, तो ये एसआई यूनिट में है। बोलता है कि magnet is free to rotate in a horizontal plane, यानी एक बार मैग्नेट है फ्री टू रोटेट, रोटेट कर सकता है हॉरिजॉन्टल प्लेन में। अच्छा, a horizontal magnetic field B equal to इतना एग्जिस्ट इन द स्पेस, समझो बार मैग्नेट ना हॉरिजॉन्टली ही रोटेट कर सकता है। हॉरिजॉन्टल मतलब क्या, ऐसे, और हॉरिजॉन्टल में ही magnetic field है, यानी magnetic field मान लो ऐसे कहीं होगा बच्चों, और Dipole कैसे, कोई थीटा एंगल ऐसे रहेगा तो Torque लगेगा, एम बी साइन थीटा ऐसे करके रोटेट कर सकता है हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल में ही, ठीक है। बोलता है क्या magnetic field कैसा, हॉरिजॉन्टल ही magnetic field एग्जिस्ट करता है। देख लो जरा, four into ten to the power कितना, माइनस फाइव टेस्ला, ये एग्जिस्ट करता है in the space. Find the work done in rotating the magnet, कैसे देख लो जरा, है ना, देखिए मीनिंग पता चला कैसे, स्लोली, और हर जगह पर देखो पूछा हुआ है, स्लोली बेसिकली रोटेट होता है, और उसके अंदर घुस करके कॉन्सेप्ट समझोगे बच्चों तब पता चलेगा कि स्लोली का मतलब क्या होता है। हाँ, find the work done in rotating the magnet slowly from a direction, किधर, parallel to the field. Parallel to the field का मतलब theta one zero to a direction sixty degree from the field, यानी कहने का मतलब बोल रहा है कि थीटा वन है जीरो और थीटा टू है कितना, सिक्सटी डिग्री, और हमसे पूछ रहा है कि work done by the external कितना होगा। वर्क डन इन रोटेटिंग का मतलब एक्चुअली कितना काम करना पड़ेगा मुझे।
तो ठीक है, देखो वह वर्क डन बाई एक्सटर्नल अभी जस्ट पढ़ करके आए हैं, क्या होता है M B cos initial minus final. क्यों इनिशियल माइनस फाइनल होता है? क्योंकि पता है माइनस साइन के कारण। तो एम दे के रखा है बच्चों कितना, ten to the power four, B कितना दे के रखा है four into ten to the power minus five, ठीक है। कॉस जीरो, कॉस जीरो अब माइनस कॉस कितना सिक्सटी, सब्सटीट्यूट कर लो, zero point one, zero point two, zero point three, zero point four है। अच्छा तो ये आ जाएगा कितना four into ten to the power कितना माइनस पाँच प्लस चार तो minus one, cos zero one, cos sixty half, एक रुपया में से आधा रुपया गया तो आधा रुपया होगा, यानी इतना इंटू हाफ, तो टू टू जाए फोर, तो two into ten to the power minus one यानी कि दो बटे दस यानी कि जीरो पॉइंट टू जूल आएगा work done by the external agent. कितना आएगा जीरो पॉइंट टू जूल। तो ये हो गया जीरो पॉइंट टू जूल। समझ में आ रहा है कि कैसे कैसे सवाल पूछा जा रहा है, उसी फॉर्मूला पर कितना अटैक करता है। ये देखो वाह, सेम अलग तरह से सवाल, लेकिन वही जेईई मेंस दो हज़ार तीन में बच्चों, NEET दो हज़ार नौ, NEET दो हज़ार बारह के अंदर सवाल पूछा गया, NEET JEE. देखो क्या बोलता है, मैग्नेटिक नीडल है lying parallel to a magnetic field. Magnetic field, magnetic needle कैसा होता है ऐसा, तो लेक्चर में याद है दिखाए थे, एक नॉर्थ पोल हो जाता है, एक साउथ पोल हो जाता है, है ना, जिसमें लाल से ऐसे करके ये रहता था, रेड कलर से ऐसे पेंटेड, मैंने दिखाया भी था, याद करो। हाँ तो ऐसा है, बोलता है magnetic needle lying parallel to a magnetic field, यानी magnetic field है इधर, magnetic field है इधर, उसके पैरेलल है। पैरेलल का मतलब होता है कि साउथ से नॉर्थ की तरफ देखो बेसिकली एम का डायरेक्शन होगा, तभी जाके बोलेंगे पैरेलल है, यानी कि थीटा वन अगर बोला जाए तो जीरो डिग्री है। जैसे सवाल पढ़ें उठा के लिख दिया आगे, हमको नहीं पता क्या पूछ रहा है, लेकिन जो डायग्राम बोले बनाओ पहले। ए मैग्नेटिक नीडल बना दिए, lying parallel to a magnetic field, यानी कि भाई मैग्नेटिक मोमेंट इसका इधर होगा तो साउथ से नॉर्थ के तरफ parallel to the magnetic field, theta one equal to zero degree, ठीक। बोलता है क्या, requires W unit of work, बोलता है कि डब्ल्यू यूनिट ऑफ वर्क चाहिए to turn it through sixty degree. बोलता है ओ थीटा वन ऐसे रखा हुआ है, इसको रोटेट करना है और लेके जाना है कहाँ, कहाँ लेके जाना है सोचो जरा, कहाँ लेके जाना है, तो बोलेंगे क्या थीटा टू जो है बच्चों वो कितना डिग्री, सिक्सटी डिग्री तक मुझे लेकर के जाना है। तो इनिशियली जीरो है और अब मुझे रोटेट करना है सिक्स इतना तक लेके जाना, और उसके लिए काम कितना करना पड़ता है, W unit of work is to be done, यानी कि देख रखा है कि कितना काम करोगे वो है डब्ल्यू। अच्छा तो भाई वर्क डन बाई एक्सटर्नल जो होता है बच्चों अभी पढ़ करके आए, क्या होता है, M B cos theta one minus cos theta two, ठीक है, ये वर्क डन बाई एक्सटर्नल होता है। ये डब्ल्यू दे के रखा है, एम बी एम बी है, पैरेलली रखा हुआ है तो कॉस जीरो और लेकर के चले गए सिक्सटी डिग्री पर तो सिक्सटी हो गया।
है ना। तो जरा देख लेते हैं, पहले जो बोला उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो W बराबर होगा क्या, M B cos zero one होता है, कॉस सिक्सटी हाफ होता है, एक रुपया में से आधा रुपया का तो आधा रुपया, यानी कि एम बी बटे two will be equal to W. W given in question है, W is given in the question, ठीक है। आगे आगे क्या बोलता है, the torque needed to maintain the needle in this position, यानी इनिशियली पैरेलल रखा हुआ था, पैरेलल के बाद घुमा कर करके 60 डिग्री पे ले जाके रख दिया, ठीक है। अब रख दिया तो हमें पता है जैसे 60 पर रखो उस पर Torque लग रहा होगा। देखो पैरेलल रहेगा तो कोई Torque नहीं लगता, इक्विलिब्रियम, लेकिन 60 पर ले जाके रख दिए, अब उस पर Torque लग रहा होगा, जैसे छोड़ोगे धड़ाम से गिरेगा। देखो एम क्रॉस बी, कितना Torque लग रहा होगा, एम बी साइन थीटा। तो बोलता है कि इसी पोजीशन में मेंटेन करने के लिए Torque लग रहा होगा, तो कितना Torque लग रहा होगा, हमको पता है Torque होता है M B sine of theta. भैया थीटा कितना है, इन दिस पोजीशन बोलने का मतलब क्या, जहां रोटेट करके लाके रखे हैं तो वहां पर Torque ऐसा। तो बोलता था torque needed to maintain the needle in this position, अच्छा एम बी साइन सिक्सटी लगेगा। भैया एम बी क्या है हमें नहीं पता, साइन सिक्सटी होता है रूट थ्री बटे टू हो गया, this is the torque, this is the torque. सवाल में ना डब्ल्यू गिवन था तो एम बी के जगह क्या है, तब देखेंगे कि ओहो एम बी बराबर यहां से पता चलता है it is two W, this is equation one, M B equal to कितना हो जाएगा टू डब्ल्यू, यानी जहां एम बी दिख रहा है वहां टू डब्ल्यू रख दो और इधर हो जाएगा रूट थ्री बटे टू, तो टू टू कैंसिल, आंसर आ जाएगा बच्चों कितना root three W, this is the क्या Torque. देखिए कितना बेहतरीन सवाल है, दोनों फॉर्मूला का इंटरमिंगल करके पूछा और हर बार वर्क डन बाई एक्सटर्नल ही, भैया रट लो <laughs> बहुत अच्छा सिखाया, work done by external delta U होता है, माइनस साइन के कारण वन माइनस टू हो जाता है, ठीक। तो root three W, root three W कौन, option number A, root three W, ठीक है। तो यहाँ पर ये लेक्चर होता है बच्चों खत्म। उम्मीद है कि बहुत अच्छा से कॉन्सेप्ट सब समझ में आ गया, न्यूमेरिकल में भी कमांड हो गया होगा। अब मिलेंगे हम लोग अगले लेक्चर में और देखें कि magnetism का बेसिकली कॉज क्या होता है, फिर आगे लेक्चर प्रोसीड करेंगे, ठीक है। अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, थैंक यू.